रसीले और मुलायम gulaab jamun देखकर किसके मुंह में पानी नहीं आएगा। और दोस्तों, जब इन्हें बनाना हो इतना आसान तो market से क्यों लाना। तो चलिए आज हम इन्हें घर पर ही बनाते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने लिया है आ, एक कप मावा और एक चौथाई चम्मच यहाँ बेकिंग पाउडर है और ये क्रश की हुई है हरी इलायची और यहाँ पर आधा कप मैंने मैदा लिया है। तो ये थोड़ा दानेदार होता है मावा, तो इसको हम सॉफ्ट करने के लिए मैदा इसमें ऐड कर करके मैश करेंगे। तो यहाँ एक परात ले ली है मैंने, इस परात में मैं मावा डाल लूँगी और इसे हम हथेली की मदद से बिल्कुल सॉफ्ट कर लेंगे, क्योंकि अगर इसमें कुछ दाने रह गए तो फिर हमारे gulaab jamun फट जाएंगे और वो सारे खिल जाएंगे। तो इसमें धीरे धीरे हम मैदा ऐड करते हुए इसका एक अच्छा सा डो तैयार कर लेंगे, जो कि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होगा। अब यहाँ मैं थोड़ा इसमें बेकिंग पाउडर भी ऐड कर लेती हूँ। तो बेकिंग पाउडर की मात्रा हमें ज़्यादा नहीं रखनी है, नहीं तो हमारे gulaab jamun फट सकते हैं। तो मैंने थोड़ी और मैदा इसमें ऐड करी। इस तरह हम जैसे जैसे ज़रूरत पड़ती रहेगी और हम मैदा को ऐड करते रहेंगे तो इससे क्या बाइंडिंग अच्छी आती है। और अगर आपको लगे कि आटा ज़्यादा टाइट है तो आप उसमें एक दो चम्मच दूध भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए बिल्कुल सॉफ्ट डो तैयार हो गया है यहाँ पर। अब हम इसके छोटे-छोटे gulaab jamun के अकॉर्डिंग गोले तैयार कर लेंगे। तो ये आ, कौन से साइज़ या शेप के आपको लेने हैं वो आप पर डिपेंड करता है कि आपको गोल बनाना चाहते हैं या सिलेंड्रिकल शेप बनाना चाहते हैं, छोटे या बड़े। तो देखिए मैं यहाँ सिलेंड्रिकल बनाना बना रही हूँ और इस डो में करीबन दस ग्यारह बनकर तैयार हो जाएंगे। तो इस तरह से हमें थोड़ा दबाते हुए प्लेन बिल्कुल गोले तैयार करने हैं। ये देखिए इस तरह से। तो मैं यहाँ सारे गोले इससे बना लेती हूँ। तो देखिए मैंने ये सब तैयार कर लिए हैं। अब मैं इसे ढककर रख दूँगी और फिर हम चाशनी की तरफ चलते हैं, चाशनी बनाते हैं। तो उसके लिए एक मैंने सॉस पैन लिया है, इसमें हम डेढ़ कप चीनी ऐड करेंगे और इस चीनी में उतना ही हम पानी भी ऐड करेंगे। तो अगर आप दो कप चीनी ले रहे हैं तो दो कप पानी मिलाइए। तो मैं यहाँ पर डेढ़ कप चीनी में डेढ़ कप पानी मिला रही हूँ। तो हमें चीनी चाशनी में कंजूसी नहीं करनी है, क्योंकि अगर हमारी चाशनी कम होगी तो gulaab jamun उन्हें सोख नहीं पाएंगे। तो यहाँ पर मैंने हरी इलायची को भी ऐड कर दिया है, जिससे अच्छा फ्लेवर आता है बहुत। आप चाहें तो केसर भी ऐड कर सकते हैं इससे।
तो इससे पहले हम थोड़ा चलाते हुए चीनी घुलाएँगे। तो हमें जो चाशनी बनानी है वो एक शहद की कंसिस्टेंसी की बनानी है, चिपचिपी। देखिए, ये जो तार है वो बनने नहीं देना है, वो सिर्फ बनने वाला है। तो बस इस स्थिति में हमें हम यहाँ गैस बंद कर देंगे और मैंने यहाँ एक कढ़ाई ले ली है। तो अब चेक करते हैं कि ज़्यादा तेल हमारा गर्म नहीं है और हम इसमें सारे जो हमने gulaabjamun के बॉल्स बनाए थे वो डाल देंगे। तो ये बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि जो तेल है वो बिल्कुल भी ज़्यादा गर्म ना हो, सिर्फ लो मीडियम हो और उसी में हमें अपने gulaabjamun तलने हैं। अगर तेल ज़्यादा गर्म होगा तो वो बाहर से तो लाल हो जाएंगे और अंदर कच्चे रह जाएंगे। तो इस तरह से हमें डायरेक्ट उस पर चम्मच नहीं लगानी है, पीछे के हिस्से से या फिर कढ़ाई को हिलाते हुए हमें इनको gulaabjamun को फ्राई करना है। तो देखिए कितना इनका रंग चेंज हो गया है। तो इसमें थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा, आ, सात से आठ मिनट लग सकते हैं इनको सेकने में। तो यहाँ थोड़ा आपको पेशेंस से काम लेना होगा। तो देखिए इस तरह से ये देखो बिल्कुल भी नहीं फटे, कितने सॉफ्ट बने हैं। और इस तरह से हमें सारे फ्राई कर लेंगे। तो अब मैं इसको निकाल लेती हूँ। ये रेडी हो गए और इन्हें हम चाशनी में डायरेक्ट डाल देंगे। तो चाशनी मेरी थोड़ी गर्म ही है, ये ज़्यादा गर्म नहीं है लेकिन गुनगुनी है। तो बिल्कुल ठंडी चाशनी में हमें नहीं डालना है। अगर आपकी ठंडी चाशनी हो जाती है तो उसे थोड़ा गर्म कर लीजिए। तो इस तरह से हिलाते हुए हम इसे साइड में रख देंगे। तो इसी तरह हम दूसरा बैच भी तैयार कर लेंगे। और, और ये ध्यान रखें कि तेल ज़्यादा गर्म ना हो, तो गैस आप बंद भी कर सकते हो बीच में, गर्म हो गया हो तो। तो इन्हें भी हम तैयार कर लेंगे और अब इनको भी हम इसमें चाशनी में डाल देंगे। तो अभी आप फ़र्क देख सकते हो, सिर्फ दस पंद्रह मिनट ही हुई हैं। जो पहले मैंने डाले थे वो और जो अब डाले उनमें कितना डिफरेंस है। देखिए पहले वाले फूल चुके हैं और अंदर डिप उन्होंने चाशनी पी ली है तो वो अंदर डूब गए हैं। तो और जो अभी मैंने डाले हैं वो देखिए अभी ऊपर फ्लोट कर रहे हैं, तो ये थोड़ी देर में ये भी हो जाएंगे। तो ये देखिए एक घंटे में ये कितने ज़्यादा रेडी हो गए हैं। तो अगर आप इसे इसे दो तीन घंटे और रखेंगे तो ये बिल्कुल ही फूल के डबल से तिबल हो जाएंगे। तो देखिए अभी एक घंटे में आपको दिखाती हूँ मैं ये कितने फूले हैं और इन्होंने कितनी चाशनी एब्जॉर्व की है gulaabjamun ने। देखा कितने फ्लफ़ी हो गए हैं, देखिए बिल्कुल अंदर तक रसीले नज़र आ रहे हैं दोस्तों। तो इसी तरह के हमें gulaabjamun को तैयार करना है। तो आप भी इसे बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपके।